हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नौकरी तक यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो हम लोग जानेंगे Engineer डिपार्टमेंट्स में आई नई भर्ती के बारे में। दो हज़ार उन्नीस की ये नई भर्ती है इंजीनियर्स के लिए। अगर आप एक इंजीनियर्स हो तो आपके लिए एक मौका है, इस मौका को आप मिस मत करना। एंड यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट नेम असिस्टेंट इंजीनियर्स के लिए जो है ये रिक्रूटमेंट आई है। एंड सैलरी भी आप लोगों को इस पोस्ट के लिए अच्छी खासी मिलने वाली है। पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। एंड हम जानेंगे इस वीडियो में कि कौन कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सैलरी क्या होने वाली है, जॉब लोकेशंस क्या होने वाली है, एज लिमिट क्या होने वाली है, पूरी डिटेल्स में जानकारी जो है हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप नए हैं तो अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी आएगी तो उसका notification सबसे पहले आप तक पहुंच पाएगा। और हमारा एक telegram का चैनल भी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ भी आप जो है हमारे telegram के चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ भी आपको डेली बेसिस पे लेटेस्ट अपडेट्स गवर्नमेंट जॉब्स का मिलता रहेगा, तो उसको ज़रूर आप ज्वाइन करें। बिना किसी देरी के सबसे पहले मैं आप लोगों को उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे ले जाना चाहूँगा जो कि डिपार्टमेंट्स की तरफ से जारी किया गया है। दोस्तों ये मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। एंड यहाँ पे जो डिपार्टमेंट रिक्रूटमेंट जो है देख सकते हैं Opsc की रिक्रूटमेंट है। यहाँ पे देख सकते हैं recruitment of the post of assistant executive engineers के लिए है। एंड यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बताया गया है। सबसे पहले हम डेट्स की बात कर लेते हैं कि कौन कौन कैंडिडेट फॉर्म ऑनलाइन कर सकता है और कब तक कर सकता है। सबसे पहले डेट्स की बात करते हैं तो डेट यहाँ पे देख सकते हैं आप चौदह नवंबर तक जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एंड वैकेंसीज को डिटेल्स में बताया गया है। आप अगर आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो कितनी सीट्स हैं, एस सी एस टी के लिए कितनी सीट्स हैं, पूरी जानकारी इसमें दी गई है। आप यहाँ पे कैंडिडेट्स के बारे एजुकेशन क्वालिफिकेशंस के बारे में भी बताया गया। सबसे मेन चीज़ें जो हैं वो एजुकेशन क्वालिफिकेशंस है। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे बताया गया है कि एक candidate must hold a degree in electrical engineer और एन इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन। अगर आपने डिग्री कंप्लीट कर रखी है, B.Tech बीई कर रखा है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज क्राइटेरिया भी बताया गया है, एज लिमिटेशंस भी बताया गया है कि एज लिमिटेशंस क्या होनी चाहिए। यहाँ पे a candidate must have attain the age of twenty one, कम से कम जो है इक्कीस साल उम्र तो होनी ही चाहिए उस कैंडिडेट्स की। एंड यहाँ पे उसके बारे में एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बताया गया। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है आपको बताया गया है कि a candidate required to pay non refundable and non adjustable fee five hundred rupees. आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा जो कि नॉन रिफंडेबल है, नॉन एडजस्टेबल है, बाद में आपको ये नहीं मिलेगा। मेथड ऑफ सिलेक्शन बताया गया है। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको सिलेक्शन कैसे होगा, आपको जॉब कैसे मिलेगा। तो ये जो जॉब जो होगा वो आपका एग्जाम्स होगा, एग्जाम्स के बेसिस पे आपको का जो है सिलेक्शन होगा, आपका मेरिट लिस्ट बनेगा।
प्लेस ऑफ एग्जामिनेशन बताया गया एग्जामिनेशन कहाँ होगा। एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन जो है देख सकते हैं पांच जोन में होगा, जैसे बालासोर, संबलपुर, बरहमपुर, ये सब लोकेशंस है, यहाँ पे आप लोग का एग्जाम्स लिया जाएगा। कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया गया, उसके बारे में भी आप पढ़ सकते हैं। तो टोटल जो है ये एक ग्यारह पेज का जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किया गया है। ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, इस इन्फॉर्मेशन को मैंने आपको शॉर्ट में शेयर किया है। तो अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके एक बार पढ़ के आप पूरी जानकारी पा सकते हैं और इस फॉर्म को जो है आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। बस डेट ध्यान ये रखना है कि चौदह नवंबर से पहले फॉर्म को ऑनलाइन कर दें। तो गाइज़ उम्मीद करूंगा कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो होगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हाँ, और एक ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, जो भी जानने वाले हैं उन लोगों के साथ शेयर करें। हो सकता है उसको इस वैकेंसीज़ के बारे में पता नहीं होगा और इस फॉर्म को ये फिलअप नहीं कर पाएंगे, तो शेयर ज़रूर करना। एंड फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मैं किसी नई वीडियो में मिलूँगा किसी नई गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी के साथ। Thank you so much.